Hello everyone, welcome to Hindi Tech Tutorials और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे कोई भी फाइल का extension चेंज कर सकते हैं So generally तो extension चेंज करना कोई बहुत बड़ी बाद नहीं है आप फाइल को rename करते हैं और माँ पर आप जाके extension चेंज कर सकते हैं लेकिन बहुत बार issue आता है कि आप उसका extension देखनी पाते हैं और उस extension को कैसे change करना है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो उसके लिए आपको करना होगा हम example के लिए फाइल लेते हैं जो कि HTML फाइल और इसका extension .txt मुझे चेंज करना है तो मैं अगर इस पे right click करता हूँ और rename करता हूँ तो मैं यहां पर देखनी पा रहा हूँ कि इसका extension में change कैसे करूँ यहां पर वैसे .html लिखावा आना चाहिए अगर मैं इसकी properties में जाओं तो मैं देख पाऊंगा कि यह .html है लेकिन मेरे पास कहीं option नहीं है इसे change करने का right click करने पर और rename करने पर मुझे .html लिखाई नहीं दे रहा है उसके लिए आपको क्या करना होगा उसके लिए आपको my computer में जाना होगा और यहां पर आपको organize पर जाना होगा उसके बाद folder in search option पर जाकर view पर जाना होगा और इस वाला जो यह जो टिक लगा हुआ है उसको हटाना होगा hide extension for known file types और apply करना होगा okay और इसको बंद करता हूँ मैं और इसको राइट लिक करके rename करता हूँ और मैं देख पा रहा हूँ कि इसका extension मुझे आपर विजिबल है तो मैं इसका extension हटा के इसके extension कुछ भी दे सकता हूँ dot txt yes yes तो गाइस यह txt file बन गी इस तरीके से मैं किसी भी फाइल का extension change कर सकता हूँ वापी से मैं इसको html कर देता हूँ और अब मैं खूलूंगा इस फाइल को तो यह आज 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 के लिए इतन ही और आज के लिए इतन ही और thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए please इस वीडियो को लाइक कीजिए सब इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और श्यूटियो को ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए मैं आपसे मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक की लिए बाबाई